बच्चों, आज हम जानेंगे class 11 Hindi से चैप्टर फर्स्ट का सारांश, जिसका शीर्षक है bhartiya gayikao me bejod Lata Mangeshkar। यह सीबीएसई पाठ्यक्रम पर आधारित है, एनसीईआरटी बुक से लिया गया है। बच्चों, Lata Mangeshkar जी के गायन में यही गान पान है, यानी वो गायिका जो एक आम इंसान को भी भाव विभोर कर दे, जो शत प्रतिशत है और यही उनकी लोकप्रियता का आधार है। लेखक ने लता जी की गायिका वो सुरीलापन और उनकी मिठास के बारे में बताया है। लता जी के गायन की एक मुख्य विशेषता उनके गायन की निर्मलता है। लता के गाने की उच्चारण की शुद्धता पाई जाती है। प्रस्तुत पाठ में लेखक कुमार गंधर्व जी ने सुर साम्राज्ञी Lata Mangeshkar के अद्भुत गायिका पर प्रकाश डाला है। उन्होंने Lata Mangeshkar जी के गायन की विशेषताओं को उजागर किया है। उनके अनुसार चित्रपट संगीत में लता जी जैसी अन्य गायिका नहीं हुई। उनसे पहले प्रसिद्ध गायिका नूरजहां का चित्रपट संगीत में अपना जमाना था, लेकिन Lata Mangeshkar जी उनसे भी आगे निकल गए। उन्होंने चित्रपट संगीत अत्यधिक लोकप्रिय बनाया। चित्रपट संगीत के कारण लोगों को स्वर के सुरीलेपन की समझ हो रही है। Lata Mangeshkar जी का सामान्य मनुष्य में संगीत विषयक अभिरुचि पैदा करने में बहुत बड़ा योगदान है। एक सामान्य श्रोता शास्त्रीय गान और लता के गान में से लता जी का गाना ही पसंद करते हैं। इसका कारण है लता जी के गानों में गान पान का होना, गान पान का आशय है गान गाने की वो मिठास जिसे सुनकर श्रोता मस्त हो जाए। लेखक के अनुसार उनके स्वर में निर्मलता उनके गानों की विशेषता है। जहां प्रसिद्ध गायिका नूरजहां के गानों में एक मादक उत्थान दिखता था, वहीं Lata Mangeshkar जी के स्वरों में कोमलता और मुग्धता है। उनके गानों की एक और विशेषता है उनका नाट्यमय उच्चारण। उनके गीत के किन्हीं दो शब्दों का अंतर स्वरों के आलाप द्वारा बड़ी सुंदर रीति से भरा रहता है। लेखक के अनुसार Lata Mangeshkar जी ने करुण रस के गाने इतनी अच्छी तरह से नहीं गाए हैं जितना उन्होंने मुग्ध श्रृंगार की अभिव्यक्ति करने वाले मध्य या द्रुत लय के गाने बड़ी उत्कटता से गाए हैं। लता जी का ऊंचे स्वर में गाना भी लेखक को उनके गायन की कमी लगती है। इसका दोष वो संगीत दिग्दर्शक को देते हैं जिन्होंने उनसे ऊंची पट्टी के गाने गवाए हैं।
चित्रपट संगीत गाने वाले को शास्त्रीय संगीत की उत्तम जानकारी होना आवश्यक है और यह Lata Mangeshkar जी के पास निश्चय है। शास्त्रीय संगीत और चित्रपट संगीत की तुलना नहीं की जा सकती है। शास्त्रीय संगीत की विशेषता उनकी गंभीरता है तथा चपलता चित्रपट संगीत का मुख्य गुणधर्म है। चित्रपट संगीत का ताल प्राथमिक अवस्था का ताल होता है, जबकि शास्त्रीय संगीत में ताल अपने परिष्कृत रूप में पाया जाता है। बच्चों, चित्रपट संगीत की विशेषता उसकी सुलभता और लोचता है। Lata Mangeshkar जी का एक एक गाना संपूर्ण कलाकृति होता है। उनके गानों में स्वर, लय और शब्दार्थ का त्रिवेणी संगम होता है। चाहे वो चित्रपट संगीत हो या शास्त्रीय संगीत, अंत में उसी का अधिक महत्व है, जिसमें रसिक को आनंद देने का सामर्थ्य अधिक है। गाने की सारी ताकत उसकी रंजता पर मुख्यतः अवलंबित रहती है। संगीत के क्षेत्र में Lata Mangeshkar जी का स्थान अव्वल दर्जे के खंदानी गायक के समान है। खंदानी गवैयों का दावा है कि चित्रपट संगीत ने लोगों के कान बिगाड़ दिए हैं, लेकिन लेखक का मानना है कि चित्रपट संगीत के कारण लोगों को संगीत की अधिक समझ हो गई है। लेखक के अनुसार शास्त्रीय गायनों ने संगीत के क्षेत्र में अपनी हुकुमशाही स्थापित कर रखी है। उन्होंने शास्त्र शुद्धता के कर्मकांड को आवश्यकता से अधिक महत्व दे रखा है। आज लोगों को शास्त्र शुद्ध और नीरस गाना नहीं, बल्कि सुरीला और भावपूर्ण गाना चाहिए। चित्रपट संगीत के कारण यह संभव हो पाया है। इसमें नवनिर्मित की बहुत गुंजाइश है। बड़े बड़े संगीतकार लोकगीत, पहाड़ी गीत तथा खेती के विविध कामों का हिसाब लेने वाले कृषि गीतों का भी अच्छा प्रयोग कर रहे हैं। इस प्रकार चित्रपट संगीत दिनों दिन अधिक अधिक विकसित होता जा रहा है और इस संगीत की अनभिषिक्त मतलब यानी बेताज सामग्री Lata Mangeshkar जी हैं। बच्चों, अब हम इस पाठ से कुछ कठिन शब्दों के अर्थ जान लेंगे। जैसे मल्लिकाएं मतलब स्वरों का क्रमबद्ध समूह, ध्वनि मुद्रिका मतलब स्वरलिपि, शास्त्रीय गायकी मतलब जिसमें गायन को निर्धारित नियमों के अंदर गाया बजाया जाता है, मालकोस मतलब भैरवी थाट का राग, त्रिताल मतलब यह सोलह मात्राओं का ताल है, द्रुत लय मतलब तेज लय, ऊंची पट्टी मतलब ऊंचे स्वर का प्रयोग, जल दलय मतलब द्रुत लय, लोच मतलब स्वरों का बारीक मनोरंजन प्रयोग, तैल चित्र मतलब जिस चित्र में तेलीय रंगों का उपयोग किया जाता है, प्रजन्य मतलब बादल, अभिषिक्त मतलब बेताज।